नमस्कार दोस्तों, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा मशीन के CarbonBrush के बारे में। आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन की घंटी भी दबा दें, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। चलो अब देर ना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये हमारे मशीन के CarbonBrush के हैं। ये CarbonBrush अलग-अलग साइज के आते हैं। यदि हमारे CarbonBrush बहुत बड़े हों तो हम इसको रेती से या रेगमाल से छोटा कर लेते हैं और उस साइज का बना लेते हैं जो मशीन में फिट हो जाए। तो ये CarbonBrush हमारे मिक्सी में लगते हैं, लेथ मशीन पर लगते हैं और जो हमारे ग्राइंडर होते हैं उनमें लगते हैं और कटिंग वाली लोहे की जो कटिंग है मशीन है उसमें लगते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है कि ये हमारी बहुत सारी मशीन में लगते हैं। और CarbonBrush के लिए आप एक बढ़िया अच्छा सा रोटर बना सकते हैं जिससे वो पूरा घिस जाए। उसके ऊपर रेगमाल बना लगाकर या कोई पत्थर लगाकर इस हिसाब से हम इसको बना सकते हैं। तो फिर इससे हम ये अपने ब्रश बना सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, इसमें ये एक स्प्रिंग होता है। स्प्रिंग ऐसे दबता है जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, और ये एक दबा के रखता है कि जिससे ये मेरा रोटर पर बना रहे, इसका कनेक्शन बना रहे। तो दोस्तों इस तरीके से हम बहुत सारे CarbonBrush अपने आप ही मशीन में फिट कर लेते हैं और मशीन में ज़्यादातर कोई प्रॉब्लम भी नहीं आती। हमारे ये CarbonBrush ही ख़राब होते हैं। ये अब ये देखिए, जब CarbonBrush हमारे ज़्यादा ख़राब होते हैं तो इसका मतलब है कि मेरा जो रोटर है, रोटर का चारों तरफ का जो कॉपर का बना हुआ आता है वो घिस गया है, इसलिए मेरे CarbonBrush जल्दी जल्दी ख़राब होते हैं। ये देखिए जो CarbonBrush हैं और इनका ये सामने का जो साइज है, ये अब ये वाला सामने से ये अपने आप कर्व टाइप का बन जाता है। और अब हम आपको बहुत सारे ब्रश दिखा देते हैं। ये सबका साइज बिल्कुल एकदम अलग-अलग आता है, हमें इसके नंबर बताने होते हैं। ये जो CarbonBrush हैं हमारे, इनके नंबर होते हैं, उस नंबर से हमें ये CarbonBrush मिलते हैं, तब हमें ये नंबर मिल मिल जाए कहीं से, या मैं आपको नंबर दे दूंगा, आप नोटिफिकेशन में मेरे से नंबर देख सकते हैं। तो दोस्तों, मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए सबको जय हिंद, धन्यवाद।